हलो दोस्तों एक बार फिर्स वागत है आपका आपारे शैनल पर बेर राव है वरूड और हम बात कर रहे हैं सीवीटी के तो सीवीटी के एड्मिशन स्टार्ट कर दी हैं बहुत सारी यूनिवर्स्टी ते अलग-अलग वीडियो में बढ़ा चुका हूँ और अब ही बस दिमाग में क्या लिया है कि कौन सी उडिवर्स्टी अच्छी है तो आप सभी के लिए पूरी उडिवर्स्टी का ओबर्व्यू लेकि हम यहां आ रहे हैं और उसी सरंकला में आज जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले सेंट्रल यूनिवर्स्टी ओफ क तो चलिए स्टार्ट कर लेतें सेंट्रल यूनिवर्स्टी ओफ करनाटगा का ओबर्व्यू हम यहां देखने वाले हैं सबसे पहले अगर बात करें सेंट्रल यूनिवर्स्टी ओफ करनाटगा की तो भाई यह सी यू के कहलाती है इसलिए भी याद रखना कई बार हम सॉट इसको बताएं तो भाई यह सेंट्रल यूनिवर्स्टी में जो नए बनाए गए थे सरकार के दौरा उसमें एक हुआ करता था उस समय की बात है जब भाई यह यूजी सी ने 11 प्लान स्टार्ड गया था 11 प्लान बीरियेड में ठीक है ना भी तो यहां पर फलब 11 योजना इक्विटी और एक्सिस जो नहीं मिल पा रहा है लोगों को गरीब लोगों को पढ़ाई में और जो कमजोर वर्के लोग है उनके लिए भी यह ग्रेजुएट इन्रॉल्मेंट रेशियो बगेरा जो कम हुआ गर रहा था टोटल 11 परतिशत एबरेज हुआ कर रहा था नेश 2009 में जो हम यहां पर देख चुगे हैं कैंपस की साइज है भाईया छे सो चौवान ये कर में फैला हुआ अच्छा भब आपका यह यह उनिवरस्टी है रिकॉगनाईज बाद नैक यूजी सी एंड ए आई यू यह तीनों के द्वारा यहां पर रिकॉगनाईज है साथी सा इंस्टिट्यूट सेंट्रल यूनिवरस्टी है हमने बात करियो यह सो सेंट्रल यूनिवरस्टी है पबलेक इंस्टिट्यूट है एकसेप्टेंस एक्जाम्स की बात करें तो सी यू सी इटी जिसको सी यू इटी भी कहा जाता है तो कन्फ्यूज नहीं होना है साथी साथ यही means के द्वारा यहाँ पर technical courses में आपको admission दिया जाता है number of courses offered की बात करें तो central university और करनाट का 40 courses को offer करती है जो कौन-कौन से हम discuss करने वाले हैं don't worry official website इसलिए याद रखना है क्योंकि यहीं पर इसी website पर आपको क्या करना है आपको registration या application process करनी है यह official website है इसी के माध्यम से admission process हो पाएगी करनाट का university में ठीक है चलिए gender intake की अगर बात करी जाए तो यह co-ed university है मतलब male और female दोनों यहाँ पर एक साथ पढ़ते हैं याद रखेगा ठीक है तो co-ed university है और application mode की बात करी जाए भी हर university में maximum जगों पर online admission की प्रक्रिया ही जारी है departments की बात करी जाए तो यहाँ पर बहुत सारे departments है school of humanities and languages इसके अलावा education and training school of earth science, school of social and behavioral science इसके अलावा business studies हो गया, physical science हो गया, computer science हो गया, engineering हो गया, chemical science हो गया, life sciences हो गया यह सभी के सभी departments है किसके Central University of Karnataka के इसी के अंतरगत अलग-अलग courses offer करे जाते है scholarship की बात करें भाई, तो यहाँ पर बहुत सारे बच्चों को encourage करने के लिए यहाँ पर merit based, ताती साथ आपकी particular caste based जो भी जो गरीब तब के से लोग बगाते हैं उनके लिए बहुत सारी scholarship offer करी जाती है Central University of Karnataka की अगर बात करें तो merit come means scholarship है, merit come मतलब अगर आप पढ़ने में अच्छे हैं तेज हैं और merit list में आते हैं तो उसके through भी आपको scholarship दी जाती है, साथी साथ post metric scholarships भी है, यहाँ पर post metrics यानि कि आपने बारभी के बाद अच्छा प्रदर्शन किया तो उसकी भी आपको scholarship प्रवाइड की जाती है, OBC के लिए अलग OBC scholarship यहाँ पर प्रवाइड की जाती है, scholarship for SC, STs के लिए मतलब जो भी schedule caste and schedule tribe category से belong करने वाले students हैं, उनके लिए अलग सी scholarship दी जाती है और government of करनाटका की तरब से भी बहुत सारी scholarship यहाँ offer करी जाती है, ताकि भाई पढ़ाई में कमी न हो पाए और हम क्या है education label को बढ़ा पाएं, तो भाई इसलिए बहुत सारी scholarship है, यहाँ पर तो वो तो कोई समस्या है नहीं, admission criteria और process की अगर बात करी जाए, तो हमें पता है कि online ही सारे admission होने हैं, तो CU के admission, all course is done through the Central University Common Entrance Test इसको बोला जा रहा है Central University Common Entrance Test, जो अब क्या कर दिया है, CUET कर दिया है, Common University Entrance Test ठीक है, CUCT या CUET, दौनों आप यही बात कर रहे हैं, इसके द्वारा इसको Central University इंडिया जो हर साल कराती थी, उसको आप CUET कर दिया गया है, ठीक है, NTA के द्वारा इसको क्या किया जा रहा है, organize करा जा रहा है Stats को, और जो हो चुका है इस साल का, और उसके numbers जो है, उसकी scorecard बगेरा भी release कर देगा, उसके basis पर अब admissions हो रहा है, Central Universities में, सारी 45 universities जो है, वो CUET को मानेता दे चुकी है, तो cutoff की अगर बात करें, तो यहाँ पर जो भी cutoff रहेगा, release करने के बाद, उसके basis पर university यहाँ पर क्या करेंगे, admission प्रोवाइड करेंगे, तो आपको क्या करना admission process कराई जाएगे, 13 October, जो की आने वाला है, याद रखिएगा, 13 October जो है, वो last date है, यह याद रखना है, हमने इस पर भी discuss किया हुआ है, यह last date है, CU के admission, 2022 की, ठीक है न, इसको याद रख लिजे, अगर आप चाह रहे है, admission लेना, तो भाईया, बिल्कुल भी देर नहीं करना है, आपको online जाके, आपको application कर देना है, admission के लिए, university offers program in commerce, field के जितने student होन के लिए, बहुत सारे programs है, science field के बच्चों के लिए, law हो गया, art side हो गया, education and management field के, सारे की सारे students के लिए, इतने सारे programs offer कर रही है, CU के, student must have the certificate from the CUT national board, मतलब याद रखिएगा, यह CUET है, इसको मैं बार-बार बता रहा हूँ, आप confused नहीं होईगा, ठीक है, उसको eligibility का, जो scorecard है, वो लगेगा, यहाँ पर, online जबाप, फुल्फिल कर रहा है, application form, तो university also requires the certificate and mark seats, from the last qualifying level of PG or UG admissions, अगर आप UG admission के लिए चाह रहा है, तो 12th class के आपके certificates लगने वाले हैं, और अगर PG program, post graduation program में admission देना चाह रहा हैं, तो भाई आपके UG के certificates भी लगने वाले हैं, यहाँ पर, application fee जो है, भाईया, वो 1000 रुपे की है, किसके लिए, journal category के students के लिए, याद रखियेगा, साथ ही साथ जो C's and C's category से belong करने वाले students हैं, उनके लिए, भाईया, 4500 रुपया, यहाँ पर, क्या होगा और PWD के जो category के लोग हैं, उनको क्या है, भाईया, fee pay नहीं करनी है, exclude कर दिया गया है, पैसे नहीं जमा करना, PWD के candidates को, ऐसे ही हो जाएगा, आपको बस भर देना है, अपने certificates बगेरा देना है, अगर BTEC program आप करना चाह रहे हैं, यारी technologies से आप क्या bacheloret करना चाह रहे हैं, तो admissions के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपका, जो JE means का exam आपने दिया था, उसका entrance exam के जो marks हुए है, उसके basis पर आपको BTEC program में admission मिल जाएगा, याप है, और अगर MBA program आप करना चाह रहे हैं, MBA courses करना चाह रहे हैं, तो उनके लिए क्या करना होगा, qualifying test होगा, interview होगा, औ आपको fulfill करना पड़ेगा, उसके बाद ही यहाँ पर MBA program में आपको admission दिया जाब पाएगा, 2022 का जो admission हो रहे है, वो session क्या है, start होगा March मा, ठीक है, साथ ही साथ registration process online होगी, university admission tab पर, अब बहाँ university की side पर जाएगे, तो वहाँ आपको यह सारी चीज़े मिल जाएगे, तो इस्ट प्रोसेस के लिए अगर आप जॉब करना चाहा रहे है, तो placements के लिए हाँ और नहीं तो आपको इंटर्शिप बगेरा के लिए भी आपको यहाँ सारे guidance क्या guide किया जाएगा, इस्टूदे अगर बहाँ अच्छा इनका record रहा है, 100% placement का record है, इनका, ठीक है, the graduates are placed in prestigious companies and under large salary packages, बहुत अच्छी बात है, अच्छे अच्छे बड़े-बड़े packages पर लोग बग गए हैं, यहाँ पर conduct the guest lectures, company visits, ERP program और साथी साथ assist करती है अपने student को उनके career journey के लिए, ठीक है तो university यह अपनी सारे जो भी इनकी कारे हैं, college के university के अपनी तरब से उन सभी का निर्वहन करती है बड़े अच्छे से ऐसा यह इनन है, बोला है CEO की के बारे में, चलिए application form की अगर बात करी जाए तो Central University के लिए भी सारे के सारे courses available है, बहुत सारे, ठीक है student have to clear entrance test for the admission यह आप में पता है, और also required to fill the application form online, अगर आप form ही नहीं भरेंगे तो तो कैसे आप आएंगे, parent list में यह भी समस्था है, तो इसको form fill करेंगे, तभी admission हो पाएगा, student can fill the form online and make payment of the application fee, अगर आप ऐसा कर रहे हैं, तो fee बगेर आपको pay करना है, form बरने के बाद नहीं तो आप eligible नहीं होंगा, है ना, याद रखेगा, courses और उनकी fee किया है, यहाँ दे अफर कर रहे हैं, यहाँ पर 9 dual degree के, integrated courses जो होते हैं, dual degree programs भी दिये जाते हैं, 15 PG program यह उफर कर रहे हैं, और 16 research program उफर कर रहे हैं, some of the popular courses are mentioned below, नीचे हैं, जो हम discuss करने माले हैं, don't worry, ठीक है, चलिया है, MSC program है, यह PG program यह उफर कर रहे हैं, प्रोग्राम में याद रखिये हैं, post graduation के लिए master of science, 11 courses की offer कर रहे हैं, 11 courses मतलब अलग-अलग stream के लिए MSC program रहेगा, जिसके लिए total tuition fee की अगर बात करी जाए, तो 16.06K है, और यह program जो है, यहाँ पर 28.84K से 60.06K तक के अलग-अलग 11 programs हैं, तो सब में अलग-अलग tuition fee है, और यह programs 2-5 साल के यहाँ पर हैं, साथी साथ eligibility की बात करी जाए, तो अगर आप ऐसा program कर रहे हैं, 2-5 साल की dual degree program में यहाँ पर, तो 12 होने चाहिए, और 50% marks आपकी, होने चाहिए, साथी साथ अगर आप direct वाला 2 साल program कर रहे हैं, तो graduation होने चाहिए, 50% marks है, exams की बात करें, तो CUET जो PG वाला अपका examination था, वो और भी अगर single आप UG वाला कोर्स करना चाहिए, single वाला, तो UG वाला आपको CUET examination उना चाहिए, conduct, BSC program अगर आप करना चाहिए, bachelor of science, 9 courses यहाँ पर offer करें रहे हैं, जिसकी fee की अगर बात करें, तो 31.22K, 31,000 रुपे से start होके, 60,000 तक के, यहाँ प अगर आप BSC start कर रहे हैं, तो 12th pass होना चाहिए, 50% mark से, exam आपने CUET UG वाला, 2022 बाला conduct किया हो, दिया हो, उसके बाद ही आपको यह हो पाएगा, MCA program आप करना चाहिए, master of computer application, एक course offer किया है, total tuition भी एक बार vary हो रही है, तो एक बार check कर लिजेगा, please इसको, साथी साथ इसके ल प्रोग्राम आप करना चाहिए, PGDM प्रोग्राम करना चाहिए, यह दो courses हैं, यह आप है available, इनकी fee आपकी पहरी होती रहती है, इसलिए एक बार please check कर लिजेगा, साथी साथ इसके लिए भी graduation में 50% marks आपके होने चाहिए, और CUET का PG वाला exam आपने दिया हो, एहमें करना चाह है, total fee, अलग-अलग courses के लिए याद रखिएगा, चीक है, 2-5 साल का यह program है, और यहाँ अगर आप direct करना चाहिए, तो 10th में आपके 50%, 12th में आपके 50% marks होने चाहिए, graduation में 50% marks होने चाहिए, साथी साथ CUET वाला PG program आपने किया हो, मतलब जो exam हुआ था, उसको आपने दिया ह और result आ तो चुक है, यह scorecard उसका होना चाहिए, CUET वाला exam आप दे सकते हैं, और बहुत सारे courses हैं, जिसके लिए आप क्या गर सकते हैं, इनकी website के home page पर जाके, courses पर, click करेंगे, तो आपको सारे courses यहाँ पर, मिल जाएंगे, fees बगेरा, आपको वहाँ प्राप्त हो जाएगी, प्लेस्मेंट की बात करें, तो भया, सबसे बड़ी बात तो यह है, हम पढ़तो लेगे, लेकिन प्लेस्मेंट का क्या कैसी व्यवस्ता है, तब तो हम जाए, है ना, सो प्लेस्मेंट हर युनिवस्टी में बहुत important होता हो, और यहाँ तो यह बोलना है कि 100% प्लेस्मेंट है हमारे, अलगी हर युनिवस्टी यही बोलती है, लेकिन ठीक है, Central University of Karnatica Campus has been visited by the companies over the years, 2009 से करी रही है, बच्चों के लिए, और company क्या कर रही है, यहाँ पर प्लेस्मेंट ले रही है, दे रही है, तो यहाँ पर, ING वैश्या बैंक हुआ कर रहा था, इन्होंने क्या किया CEU के, Central University of Karnatica के स्टुडेंट जो थे, Commerce और Management Department के, यहाँ पर उनको क्या किया हुआ है, 2013 में recruit करा था, same year MBA students की बात करें, तो वो भी recruit किये गए थे, किसके द्वारा, Messers Senergy, ठीक है, बैंगलावर की यह company है, इसके द्वारा, और अगर बात करें, Access Bank भी आई थी भई, ठीक ह इन्होंने भी क्या करा था, Campus लिया था, और बहुत सारे स्टुडेंट को Final Placement दिया था, साथी साथ, विल्सरी, यह Multinational Insurance Company है, इसने भी, भई, CU के आई, और यहाँ पर बच्चों को, 2015 में, School of Earth Science के बच्चों को क्या किया था, recruit किया हुआ था, ठीक है, placement इनको दिया हो था, Global Techno, Sikshah, and Infotech, यह भी कंपनी है, जो आई थी, यह Campus लिया था, इन्होंने March 2016 में, और बच्चों को, Placement दिया था, याद रखिएगा, तो अच्छे अच्छे recruiters हैं, यहाँ पर companies आती रहती है, कौन-कौन से इनके, जो टॉप recruiters हैं, उनकी अगर बात करी जाए, तो आइन ज सर्विसेस हो गया, यह Inbridge, Solution, Private Limited, तो बड़े-बड़ी यहाँ पर top most recruiter रहे हैं, इनके facilities क्या-क्या प्रोबाइट करती है, तो यह Central University करनाटका का Campus, जो है Campus House, State of the Art, Infrastructure, Including Hostels, यहाँ पर हैं, बच्चों, मतलब दौनों के लिए, men and women, males and females के लिए, cafeteria भी है, bank भी है, ITM भी है, साथ ही जात, library भी है, और अगर highlights में बात करी जाए, तो बहुत सारी चीज़े हैं, जो कि आप देख पा रहे होंगे, क्या-क्या वेवस्ता है, library की है, cafeteria है, hospital है, medical की अलावा, जिम की वेवस्ता भी एक convenience store है, labs, others, तो बहुत सारी जो normal facility, हर university में जो होती है, वो तो होंगी ही आपकी यहाँ पर, ठीक है न, सो यह तो सारी बात होगी कि सेंट्रल यॉनिवस्टी ओप करना अटका की, और इसी के साथ, अगर अब भी कोई doubt बचा हो, सेंट्रल यॉनिवस्टी ओप करना अटका के लिए, तो बहुत करके बता दीजे कि सर, यह समस्या है, तो हम उसको भी आपके doubt को clear करतेंगे, लेकिन भाई, admission लेने से पहले दिमाग में doubt नहीं होना चाहिए, तो भाई, अंगले वीडियो में हम क्या करेंगे, अंगले college के साथ आएंगे, तब तक के लिए करना क्या है, आपको वीडियो पसंद आया, तो इसको like करें, दोस्तों में share जरूर कर रिजेगा, और चैनल सब्स्राइब करना है, ताकि COET के हर जानकारी आपको यहीं इसी चैनल पर मिल पाए, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राहे हैं.